हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे chicken popcorn. ये शाम के नाश्ते के लिए बहुत ही डिलीशियस होता है, बहुत ही पसंद आता है। तो दोस्तों, स्वागत है आपका आरजे के kitchen में रेनू की तरफ से नमस्कार। तो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं chicken popcorn, जो कि आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। और आप शाम का नाश्ता इसको बनाइएगा शाम के स्नैक्स के लिए, तो ये सभी बहुत ही पसंद करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हम बोनलेस चिकन पीस लेंगे और उसको इस तरीके से पतला पतला काट लेंगे। और उसके बाद से हम इसको वापस से छोटे छोटे टुकड़े में क्यूब के आकार में हम इसको काट लेंगे इस तरीके से। ऐसे काट लेंगे सारे चिकन को हम। एक टुकड़ा हम और लेते हैं, फिर उसको भी हम इसी तरीके से काट लेंगे। और इस तरह से हमने ये अपना चिकन हमने इतने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, बिल्कुल क्यूब आकार में। और अब इसको एक अलग बर्तन में हम पलट लेते हैं। और इसके बाद हम इसमें लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे, फिर काली मिर्ची, जीरा पाउडर, लहसुन और अनियन पाउडर, थोड़ा सा जिंजर पाउडर और चिली फ्लेक्स हम ऐड कर देंगे। फिर स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा हम सोया सॉस ऐड करेंगे। और उसके बाद एक अंडा हम इसमें तोड़ के डाल लेंगे। और उसके बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको ढक करके करीब दो से ढाई घंटे के लिए फ्रिज में हम मैरिनेशन के लिए रख देंगे। अभी हम ढक्कन लगा देते हैं और इसको फ्रिज में रख देते हैं। बाद में हम फिर आटा तैयार करेंगे। इसमें हमने दो चम्मच मैदा लिया है और करीब डेढ़ चम्मच कॉर्नफ्लावर हम ऐड करेंगे इसमें। और इसके बाद हम इसमें लाल मिर्ची पाउडर, फिर गार्लिक पाउडर, अनियन पाउडर हम डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। और अब हमने जो मैरिनेट करके चिकन रखा है उसको हम निकालते हैं। और ये देखिए कितना सॉफ्ट हो गया ये चिकन, देखिए कितना बढ़िया ये इसका, देखिए अब इसको फ्राई करने पे ज़्यादा मेहनत हमको नहीं करनी पड़ेगी, ये बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाएगा। तो अब इस चिकन को हम एक एक पीस उसमें निकाल के बाउल में से इस आटे वाले बाउल में हम डाल देंगे और फिर इसको हम अच्छे से मिलाएंगे ताकि जो है इसका कोटिंग हो जाए चिकन पे अच्छे से।
और जब ये कोटिंग हो जाए तो उसके बाद इस तरह का ये छन्नी ले लीजिए और इसको जो पीसेज हैं चिकन के वो इसमें हम डाल लेंगे, निकाल लेंगे हम इस तरीके से। और इसका जो लगा हुआ है एक्स्ट्रा आटा हम उसको झाड़ लेंगे इस तरीके से। और उसके बाद हम झाड़ने के बाद बिल्कुल साफ़ पानी लेंगे हम एक बाउल में। ये देखिए बिल्कुल आटा निकल चुका है एक्स्ट्रा जो है। अब ये हमने साफ़ पानी लिया है और इसमें हम इसको इस तरीके से डुबा देंगे और फिर इसका पानी हम बिल्कुल झाड़ देंगे। इससे फ़ायदा ये होगा कि वापस से हम इसको जब आटे में डालेंगे तो इसकी कोटिंग बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है और जब इसको फ्राई करेंगे तो बिल्कुल popcorn जैसा दिखेगा ये। ये देखिए ये कोटिंग हो गई है। तो अब इसको हम थोड़ा सा इस तरीके से झाड़ लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया ये लाइनिंग पड़ गई है। इसी तरीके से करके हम इसको सारे पीसेस को ऐसे फ्राई कर लेंगे तेल में। हम मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करेंगे और एक मिनट के बाद हम इसको थोड़ा सा हिला डुला के ऐसे पलट लेंगे इस तरीके से। और इसको हम गोल्डन ब्राउन होने तक ऐसे चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। ऐसे चलाते हुए फ्राई करेंगे तो ये सभी जो है बिल्कुल एक समान फ्राई होगा, किसी तरफ कच्चा या पका नहीं होगा। और ये देखिए ये हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब इसको हम इस तरीके से निकाल लेते हैं। अब बाकी जो चिकन का बचा हुआ पीस है उसको भी वापस से हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए अभी से बिल्कुल लग रहा है ना इसमें popcorn खिला हुआ है और कितना बढ़िया इसका कोटिंग से ज़बरदस्त आया है ये। तो जब ये भी गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो हम इसको कढ़ाई से निकाल लेंगे। ये देखिए अब ये कलर में आ चुका है बिल्कुल गोल्डन ब्राउन में। तो अब इसको हम कढ़ाई से निकाल लेंगे और इसको आप गर्मा गर्म शाम शाम के टाइम स्नैक्स स्नैक के रूप में इसको मेयोनीज़ या सॉस के साथ आप दीजिए, घर में सभी बहुत ही पसंद करने वाले हैं। ये देखिए कितना बढ़िया इसका कोटिंग से कितना बढ़िया फ्लेवर आया है ये।
ये देखिए, अंदर का बिल्कुल ही सॉफ्ट है। वाह, बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है, बिल्कुल लग रहा है कि हम KFC में बैठ के चिकन खा रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये chicken popcorn पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हम नई नई रेसिपी लाएँ तो वो आपका उसको नोटिफिकेशन मिल सके। और ये आप नाश्ता ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये घर में आपके सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है और सभी आपकी तारीफ़ें करेंगे। तो दोस्तों, हमारा वीडियो आपने इतना ध्यान से देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank.